हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
क्या आपने कभी कच्चे चवले की सब्ज़ी बनाई? कड़ी तो आपने कई बार बनाई होगी, लेकिन आज हम इसके बिल्कुल अलग अनोखे तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे। हम चवले की फली खरीदते हैं लेकिन उनके बीज थोड़े से निकलते हैं, तो हम इन थोड़े से बीजों से भी एक मज़ेदार सी सब्ज़ी बना के तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले पैन में थोड़ा सा तेल डाल लेना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें जीरा डाल देंगे। यहाँ पे देखिए जीरा अच्छे से चटक गया है और मैंने यहाँ पे लिए दो हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया और हरी मिर्च डाल देंगे और हरी मिर्च को हमें हल्का सा भून लेना है। तो यहाँ पे देखिए हरी मिर्च हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, इनको मैंने बारीक काट लिया और टमाटर डालने के बाद हमें टमाटर को दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। हम इसमें लहसुन प्याज यूज़ नहीं करेंगे और ये सब्ज़ी बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होगी, खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पे देखिए जैसे जैसे हम टमाटरों को भूनते जाएँगे इनकी क्वांटिटी कम हो जाएगी और इनमें से तेल अलग होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मुझे टमाटर को भूनते हुए लगभग दो तीन मिनट हो गए। अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला, एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला, एक चम्मच ही धनिया पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला है। अगर आप तीखा खाते हैं तो लाल मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल ली है जो कि तीखी नहीं होती और इससे कलर बहुत अच्छा आएगा सब्जी में। और आपको ध्यान रखना है कि इसमें नमक अभी आपको नहीं डालना है। तो यहाँ पे देखिए टमाटरों को मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे और यहाँ पे टमाटर मसालों के साथ अच्छे से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे दही। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी दही लिया है। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। और गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे रखी है लो। लो फ्लेम रखने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और जैसे ही दही टमाटर और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हमें गैस की फ्लेम हाई कर लेनी है और हाई फ्लेम पे इसे तब तक चलाते रहना है जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता। और यहाँ पे देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए और पकने देंगे ताकि ये दही की मज़ेदार सी ग्रेवी बन के तैयार हो जाए। और यहाँ पे देखिए इससे तेल अलग होना शुरू हो गया, इसे बीच बीच में चलाते रहना है। और गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम रखी है जिससे कि ग्रेवी हमारी जल्दी से बनके भी तैयार हो जाए और ये जले भी नहीं। तो अभी इसमें थोड़ा सा पानी लग रहा है तो थोड़ी देर और पकाएंगे। और अब यहाँ पे देखिए दही इसमें पूरी तरह से सूख चुका है, तेल अलग हो गया और ग्रेवी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक लिया। नमक इसमें डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी हमारी बनके तैयार हो गई। आप किसी भी सब्ज़ी के लिए इस तरह से ग्रेवी बना के तैयार कर सकते हैं, इससे आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। और अगर जो लोग लहसुन प्याज नहीं खाते वो भी इस तरह से सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। तो ग्रेवी हमारी बन के तैयार हो गई है और जो चवले हमने धुल के रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे।
ये चवले को आपको ध्यान रखना है कि छीलने के बाद भी अच्छे से धुलना है, क्योंकि इसमें मिट्टी वगैरह लगी होती है, कीड़े वगैरह भी लगे हुए होते हैं तो अच्छे से आप धुलेंगे तो सारी इसमें जो गंदगी है वो निकल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए चावलों को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया और एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने दिया। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा रखनी है तो आप इसमें पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लगभग एक से डेढ़ गिलास के करीब पानी डाला है और जब ये सब्ज़ी हल्की सी ठंडी होगी तो ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे पानी डालने के बाद एक बार सब्ज़ी को अच्छे से चला लेंगे और इसमें उबाल आने देते हैं। जैसे ही सब्ज़ी में उबाल आ जाएगा, हम सब्ज़ी को ढक के चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। तो यहाँ पे देखिए चार से पाँच मिनट हो गए, चवले भी हमने जो इसमें डाले थे वो अच्छे से सॉफ्ट हो गए और इसमें पानी भी बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लग रहा है, परफेक्ट लग रहा है। अगर आपको लग रहा है कि इस टाइम सब्ज़ी गाढ़ी हो गई है तो आप इसमें पानी डाल सकते हैं, या फिर अगर आपको लग रहा है कि ग्रेवी पतली आप तो आप इसे थोड़ी देर और पका सकते हैं। ग्रेवी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं जैसे ग्रेवी आपको चाहिए। और अब देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितनी मज़ेदार हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो लीजिए तैयार है हमारी मज़ेदार सी कच्चे चवले की सब्ज़ी। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। तो लीजिए बिना लहसुन प्याज के हमारी कच्चे चवले की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।